सबका स्वागत है और इस चैनल में बेकार की बातें नहीं की जाती है। तो डायरेक्ट हम पॉइंट पे ही आते हैं। ये excise constable का एज प्रॉब्लम जो हो रहा है और 2018 में जो स्टूडेंट अप्लाई किए थे और आठ सौ रुपया शायद फ़ी था, तो अभी तक सरकार इस पर कोई ध्यान नहीं दे रही है, क्योंकि आठ सौ उसका कहाँ गया ये भी पता नहीं है। Excise constable में लड़का को अप्लाई करने तक नहीं दिया जा रहा है, जबकि ये कहाँ तक नियम सही है और कोर्ट में ये कहाँ तक टिकेगा ये भी आप आराम से जान सकते हैं। जबकि सीजीएल जो एग्ज़ाम है उसके लिए Age relaxation लड़कों को मिल चुका है, ये आप अच्छे से जान रहे होंगे। तो जब इसमें मिल चुका है Age relaxation तो फिर एक्साइज में मिलना एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है कि एक्साइज में भी मिलेगा ही मिलेगा, और आपका जो है स्पेशल ब्रांच उसमें भी मिलेगा ही मिलेगा। और इसका जो सुनवाई है तेईस मार्च को शायद हाई कोर्ट में है, कंफर्म नहीं है, हम तेईस को ही है, लेकिन हाँ तेईस को ही है लगभग। तो उसमें हमको लग रहा है कि जजमेंट आ जाना चाहिए सीजीएल के बेसिस पे, कि सीजीएल में Age relaxation मिला है। सेम प्रॉब्लम था, जो लड़का अप्लाई किए थे उसको बाहर कर दिया जा रहा था, लेकिन उन्होंने केस किया और उनको फिर से मौका दिया दिया गया सेम वैकेंसी में। तो एक्साइज और स्पेशल दोनों में भी मौका दिया जाएगा, ये लगभग श्योर है। एक दो परसेंट में नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ झारखंड है और यहाँ का जो है नियम कानून भी थोड़ा अजीब होता है। तो इतना श्योर है कि आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। जो अप्लाई कर किए थे 2018 को वो परीक्षा देंगे, दौड़ेंगे। तो आप लोग तैयारी में लगे रहिए, दौड़ प्रैक्टिस करते रहिए और मौका ज़रूर मिलेगा। और एक्साइज में भी मिलेगा, स्पेशल में भी मिलेगा। और अगर ज़्यादा ये हुआ तो जितने भी वैकेंसी हैं सभी में मिलने वाले हैं, क्योंकि यहाँ का सरकार जो है और यहाँ का नियम कानून सब कोर्ट के बाद ही होता है, क्योंकि यहाँ टाइम पास करना है, 2024 तक इनको ले जाना है, इसलिए ये लोग जानते हुए सब चीज़ को कोर्ट पे ले जाते हैं, क्योंकि वहाँ नियम कानून में थोड़ा लेट होता है। बाकी सभी का धन्यवाद। जो।